देखो भाई सीयूटी एस्पिरेंट्स, कहीं आप सभी गलत सिलेबस से तो पढ़ाई नहीं कर रहे। आप में से बहुत सारे ऐसे सीयूटी एस्पिरेंट्स हैं जो पुराने सिलेबस को पकड़े हुए हैं और उसको देखकर CUET 2025 की प्रिपरेशन कर रहे हैं। देखो भाई, बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जो इस बार ऐड हुए हैं, जैसे कि alligation and mixtures, set theory and इसके बाद ट्रिग्नोमेट्री के कई सारे कॉन्सेप्ट जो जीटी में ऐड हुए हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को जनरल टेस्ट के CUET 2025 का करेक्ट सिलेबस आपको बताने जा रहा हूं और इसी के साथ साथ कैसे इनकी प्रिपरेशन करनी है ये भी आपको इस एक वीडियो में बताने जा रहा हूं। अगेन बोलूंगा टू एक्स पर देख लेना, बट एंड तक देखना, because ऐसी इंफॉर्मेशनल वीडियोस बनाने में मुझे मेहनत लगती है और आपको बेनिफिट होना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आपके CUET 2025 के Logical Reasoning का सबसे लेटेस्ट सिलेबस। तो यहां पर गाइस आपको मेन चैप्टर दिखेगा और उसके अंदर कौन-कौन से सब टॉपिक्स आते हैं ये भी इसके अंदर आपको मेंशन्ड दिख जाएगा। एक रिक्वेस्ट मेरी आप सभी से रहेगी कि बस स्क्रीनशॉट मत लेना, अदरवाइज आपकी गैलरी में गुम हो जाएगा। अभी के अभी एक पेपर उठाइए, वीडियो को पॉज करिए, ये 20 टॉपिक्स अपने शीट पर लिखिए और किसी वॉल या अलमीरा पर चिपका लीजिए, सो that जब भी आपका ये चैप्टर खत्म होगा आप टिक मार मार के आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कितना मेरा पोर्शन कंप्लीट हो चुका है। अभी के अभी वीडियो पॉज करिए और ये काम करिए। नाउ अब मैं आप सभी को बताता हूं आपके Quantitative Aptitude का सिलेबस। ना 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 खुश मत होना, सिर्फ 6 चैप्टर नहीं है, और भी चैप्टर हैं, आगे दिखाऊंगा, बट अगेन बता देता हूं, कई बच्चे पूछेंगे एचसीएफ एलसीएम कहां है भैया, तो देखो चैप्टर 1 है नंबर सिस्टम और इसके अंदर 4 सब टॉपिक दे रखे हैं, सब टॉपिक 4 में एचसीएफ एलसीएम गिवन है, तो टेंशन मत लीजिए, पूरा सिलेबस मैंने इसके अंदर आपको लिखकर दे दिया है। इसी के साथ साथ Quantitative Aptitude का ही आगे सिलेबस ये है। तो इतने सारे टॉपिक्स आपके Quantitative Aptitude मतलब मैथ्स में कवर होते हैं। तो अगेन एक शीट लीजिए, उसके अंदर पहले मेन चैप्टर लिखिए, फिर उसके सब टॉपिक्स के नेम लिखिए और तब जाके अपनी किसी अलमीरा पर चिपका लीजिए। प्लीज ये काम अभी के अभी कर लो, अदरवाइज आगे प्रोक्रास्टिनेट करोगे। एंड आगे बढ़ने से पहले गाइस आप सभी को एक क्रूशियल अपडेट और देनी है। Kurukshetra University ने ऑनलाइन कोर्सेज अपने लॉन्च कर दिए हैं, जैसे कि आप सभी बीबीए, बीकॉम, बीए एंड कई सारी मास्टर्स डिग्री ऑनलाइन घर बैठे कर सकते हैं। कई सारे फायदे इस ऑनलाइन कोर्स के हैं, जैसे कि इनकी जो डिग्री आपको मिलेगी that will be equivalent to offline और their regular degree. यहां पे आप सभी फ्लेक्सिबल लर्निंग कर सकते हैं 100% घर बैठे। इसी के साथ साथ आपको सिर्फ प्रोफेसर्स ही नहीं बट इंडस्ट्री के जो एक्सपर्ट्स हैं वो भी लाइव मास्टर क्लास प्रोवाइड किया करेंगे। और इसके अंदर फायदा ये भी है कि लाइव क्लासेस आपको मिलेंगी और रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिलेंगे फ्रॉम their top faculties. बस एक चीज यहां पे और बताना चाहूंगा, Kurukshetra University यूजीसी इंटाइटल्ड है और नैक ए प्लस प्लस ग्रेड मिल रखा है।
एडमिशन बहुत जल्दी क्लोज होने जा रहे हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, एटलीस्ट लिंक पे क्लिक करके इसकी और जानकारी हासिल करिए और अगर आप चाहें तो एडमिशन ले लीजिए। तो वापस आ गए एंड अब हम बात करेंगे कैसे हमें जनरल टेस्ट की प्रिपरेशन करनी है। लेकिन लेकिन भैया एक चीज बताओ, Current Affairs का सिलेबस तो मिसिंग है। देखो गाइस, Current Affairs का कोई डिफाइंड सिलेबस नहीं है। Current Affairs में भी दो चीजें आती हैं, एक आता है स्टैटिक GK, एक आता है डायनामिक GK। कैसे इसकी प्रिपरेशन करनी है आगे मैं आपको बताऊंगा ना। सबसे पहले कैसे जीटी की प्रिपरेशन करनी है, इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स अभी आपके पास होना चाहिए, that is your previous year question papers. आप सभी देख सकते हैं कितना ज्यादा वास्ट सिलेबस है हमारे सिर्फ account, sorry Quantitative Aptitude and Logical Reasoning का। Current Affairs का भी जब सिलेबस होगा तो कितना बर्डन आपके ऊपर पड़ेगा, तो कितना पढ़ना है, किस चैप्टर से ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं, ये सब कहां से पता चलेगा जब आप PYQs को एनालाइज करेंगे। तो सबसे पहले आपके पास PYQs होने जरूरी हैं, जिससे आप सभी छांट सकें कि यार सबसे ये इतना बड़ा सिलेबस है, वास्ट सिलेबस है, इस वास्ट सिलेबस में से ये टॉपिक्स पे मुझे ज्यादा फोकस करना है, इन टॉपिक्स पर कम फोकस करना है। ये काम पहले करो PYQs को देख के। ना भैया हम Current Affairs की कैसे तैयारी करें, सबसे पहला सवाल ये पूछो भैया कितने महीने की Current Affairs हमें पढ़नी चाहिए। तो बेसिकली आपको जिस महीने आपका एग्जाम है उससे छह महीने पुरानी Current Affairs आपको आनी चाहिए। That is नवंबर महीने से लेके अप्रैल महीने तक की Current Affairs आपको पूरी अच्छी तरह पता होनी चाहिए। तो ये नहीं एक साल की करंट अफेयर पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिक्स मंथ्स की Current Affairs would be enough for you. इसी के साथ साथ क्या भैया Current Affairs की प्रिपरेशन करने के लिए हमें न्यूज़पेपर पढ़ना पड़ेगा? मैं आपको बोलूंगा न्यूज़पेपर पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, कोई यूपीएससी या एसएससी का एग्जामिनेशन नहीं है, it's a simple CUET का एंट्रेंस एग्जामिनेशन। PYQ solve करोगे तो पता चलेगा बहुत बेसिक लेवल के क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के प्रेसिडेंट कौन थे, ड्राफ्टिंग कमेटी के प्रेसिडेंट कौन थे, जैसे Rajendra Prasad ji, B R Ambedkar ji. तो ये तो बेसिक इंफॉर्मेशन है जो सबको पता होती है। तो बस आपको स्टैटिक GK और थोड़ी Current Affairs जानने की जरूरत होती है। अब आप बोलोगे भैया न्यूज़पेपर पढ़ने से तो आपने मना कर दिया तो हम क्या पढ़ें? तो यहां पर गाइज मैं आप सभी को एक अपडेट देना चाहूंगा, एंड that is कि मेरी तरफ से आपको FREE MONTHLY COMPILATIONS मिला करेंगी। अभी नहीं, नवंबर महीने के बाद से आपको मेरी तरफ से इस तरह से कंपाइलेशंस मिलेंगी। सो ये कंपाइलेशंस मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट 2024 बैच को प्रोवाइड करी थी। लेकिन देखो गाइज, इतनी ज़्यादा Current Affairs बनाने में मेरी मेहनत होती है। सो इन रिटर्न मैं सिर्फ ये पीडीएफ्स उन्हीं बच्चों को प्रोवाइड करता हूं जो हमारा चैनल सब्सक्राइब करते हैं। एटलीस्ट इतना तो मैं डिमांड कर सकता हूं ना, अगर मैं इतनी मेहनत कर रहा हूं तो। तो जितने बच्चे हमारा चैनल सब्सक्राइब करते हैं उन स्टूडेंट्स को आगे चल के फ्री ऑफ कॉस्ट ये मंथली Current Affairs मिल जाएंगी, जिसकी वजह से आपको ये न्यूज़पेपर नहीं पढ़ना पड़ेगा। बट जब तक आपको हमारी मंथली Current Affairs नहीं मिल रही तब तक के लिए आप सभी किसी की डेली Current Affairs की वीडियोस देख सकते हैं, जैसे मालवीय अकेडमी, अड्डा और कई सारे चैनल्स हैं जो आपके लिए डेली बेसिस पर Current Affairs videos बनाते हैं, आप उनको रेफर कर सकते हैं। बट आगे जाके जब मेरी कंपाइलेशंस आ जाएंगी बस उसको पढ़िए and that is going to be more than enough for you. Now अब मैं बताता हूं कि आपको Logical Reasoning कैसे पढ़ना है। सबसे पहले एक चीज बता देता हूं, ये जो आपका Logical Reasoning है सबसे ज्यादा स्कोरिंग और सबसे आसान सब्जेक्ट है। देखो गाइस, इस समय पर ना हमारा फेस्टिव सीजन चल रहा है, दिवाली चल रही है, छुट्टियां आपको मिल जाएंगी और उस समय पर आप सिर्फ इंजॉय करना चाहेंगे, ज़्यादा पढ़ना नहीं चाहेंगे। बट एक चीज़ याद रखो, आप एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल पढ़ाई नहीं करना ये आप अफोर्ड नहीं कर सकते। सातवीं आठवीं नवीं कक्षा के बच्चे कर सकते हैं, बट आप एंट्रेंस एग्जाम वाले नहीं कर सकते। तो आप सभी को क्या करना होगा, उस समय पर आप ऐसे सब्जेक्ट नहीं पढ़ना चाहेंगे जिससे आपको थोड़ा कॉम्प्लेक्सिटी फील हो। मैं आपको रेकमेंड करूंगा फेस्टिव सीजन जहां पर आप इंजॉय करना चाहेंगे वहां पर आप कोई इस तरीके का आसान सब्जेक्ट कवर करें, जैसे कि Logical Reasoning। स्कोरिंग भी है, बहुत आसान भी है। इसको कैसे प्रिपेयर करना है, इसके लिए सबसे पहले तो आप अपनी एक सेपरेटेड नोटबुक बनाइए। एक नोटबुक बना लो मेरे कहने पर, जिसमें आप सभी टॉप पर लिख दीजिए कि ये मेरी जनरल टेस्ट की कॉन्सेप्ट वाली नोटबुक है। आप सभी को मैंने सारा सिलेबस प्रोवाइड कर दिया है। Logical Reasoning का चैप्टर 1 खोलो और यूट्यूब पे चले जाओ कि यार मुझे अल्फाबेट एनालॉजी का एक लेक्चर देखना है। आपने अल्फाबेट एनालॉजी का लेक्चर देखा, लेक्चर देखने के बाद लेक्चर में जो जो फॉर्मूला बताए जा रहे हैं आपने वो फॉर्मूला नोट डाउन करें, जो जो कॉन्सेप्ट बताए जा रहे हैं ये इस किताब के अंदर आपने नोट डाउन करें, और उस लेक्चर के अंदर जितने भी क्वेश्चंस आपको सॉल्व कराए जा रहे हैं आपने खुद प्रैक्टिस किए और जो गलत किए वो आपने इस नोटबुक में लिख लिए। इतना छोटा सा काम करने से आप अपने पूरे सिलेबस के फॉर्मूलाज रेडी कर लोगे, आपको अपने पूरे सिलेबस के कॉन्सेप्ट से पता होंगे और ये सब की प्रैक्टिस भी आपकी हो जाएगी। देख रहे हो ना, आपके लिए बहुत आसान कर रहा हूं काम। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें Quantitative Aptitude की, now honestly saying guys, मैं इसके लिए आपको ज्यादा गाइड नहीं कर पाऊंगा because quants मुझे खुद डिफिकल्ट लगता था। इसके लिए मैंने एक सिंपल सा काम ये किया कि क्वांट्स को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। जैसे कि Quantitative Aptitude में जितने भी हमारे फॉर्मूला बेस्ड चैप्टर्स थे उनके लिए मैंने अगेन एक ऐसी किताब बनाई और उसके अंदर लेक्चर देखे, फिर फॉर्मूला एंड कॉन्सेप्ट्स को नोट डाउन किया, उसकी थोड़ी बहुत प्रैक्टिस करी और फिर मॉक टेस्ट सॉल्व किए। तो मेरे लिए फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व करना आसान होता था, जैसे कि मेंसुरेशन हो गया, सेंट्रल टेंडेंसी हो गया, इनमें सिर्फ मोड, मीडियन, इन सब के फॉर्मूला लगाए आपका आंसर निकल जाएगा। लेकिन कई सारे होते हैं बड़े ही कॉन्सेप्चुअल टाइप ऑफ चैप्टर्स, जिसमें आपको इन डेप्थ इंफॉर्मेशन होना ज़रूरी है, जिसमें मुझे पर्सनली प्रॉब्लम आती थी। तो इसके लिए मैं आपको ज़्यादा सजेस्ट नहीं कर सकता। सबसे पहले बोलूँगा कि अगर आपको क्वांट्स से थोड़ा सा भी डर लगता है तो पहले आप फॉर्मूला वाले चैप्टर कर लो, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, फिर जाके आप ये कॉन्सेप्चुअल चैप्टर्स के ऊपर ध्यान दे सकते हैं। सो आई होप गाइस आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। मुझे थोड़ा सा कफ है but still I am helping you out. Now एक चीज यहां पर मैं आप सभी को बोलूंगा, देखो गाइस मैं पिछले दो साल से स्टूडेंट्स को पर्सनली यूट्यूब पर गाइड कर रहा हूं, उनको कमेंट्स में हेल्प कर रहा हूं और अपने ऐप पर हेल्प कर रहा हूं। बस जो आपको बोल रहा हूं ना उसको एग्जीक्यूट जरूर कीजिएगा। कोई बहुत टफ काम आपको मैं एग्जीक्यूट करने के लिए नहीं बोलता। पिछले दो साल के अंदर कई स्टूडेंट्स को उनके ड्रीम कॉलेज तक पहुंचने में मैंने बहुत हेल्प करी है, इसीलिए बोलूंगा एग्जीक्यूट जरूर करिए। बाकी एट the end आप सभी Kurukshetra University की वेबसाइट को जरूर चेकआउट करिएगा। वेबसाइट में आपको इनके कोर्सेज की सारी जानकारी, करिकुलम, इनकी फी सब आपको वहां जानने को मिल जाएगी। Link is given in the description box and please do not forget to subscribe this channel.